अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मेरी आज की वीडियो बॉलीवुड की सुपरस्टार लीला चिटनिस के बारे में है। आपका असली नाम था लीला नागरकर, लेकिन शादी के बाद आपका नाम लीला चिटनिस हो गया। आप 1909 में पैदा हुई और 2003 में आप फौत हुई। और आपने 1930 में फ़िल्मों में काम शुरू किया और 1980 तक आप फ़िल्मों में काम करती रहीं। और आपका फिल्मी कैरियर 50 इयर्स तक मुहित है। आपने 50 साल तक फ़िल्मों में काम किया और आपने आगाज़ as a lead character play करना शुरू किया और उसके बाद आप सपोर्टिंग रोल में भी आने लगी और आपने माँ के कैरेक्टर भी किए। आप मराठी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और आपके वालिद साहब इंग्लिश लिटरेचर के प्रोफेसर थे और आप पेशेंस कूपर के बाद दूसरी अदाकारा, दूसरी बड़ी अदाकारा थी जो कि हाईली एजुकेटेड थी। आपने ग्रेजुएशन के बाद एक थिएट्रिकल ग्रुप ज्वाइन किया, उसका नाम था नतायम मन वंतर, और वो मराठी में प्लेस पेश किया करते थे और वो ज़्यादातर Norwegian dramatist Ibsen Henrik, British dramatist Bernard Shaw और रशियन ड्रामाटिस्ट स्टानिस्लावस्की के प्लेस को अपने थिएटर में पेश किया करते। उसमें ट्रेजिडीज़ भी होती, कॉमेडीज़ भी होती और लीला चिटनिस उसमें लीड रोल प्ले किया करती। और आपका जो मशहूर और बहुत सक्सेसफुल जो थिएट्रिकल प्ले था उसका नाम था उसना नावरा, जो 1934 में पेश किया गया। जेंटलमैन डाकू, ये फिल्म, ये थिएट्रिकल प्ले 1937 में प्ले किया गया और इसको काफ़ी पजीराई मिली और आपने इसको मुख्तलिफ़ शहरों में प्ले किया। और उसके बाद आपने बॉम्बे टॉकीज़ ज्वाइन कर ली और आपने कंट्रोवर्शियल फिल्म्स और जिन जो लोग जो जो कैरेक्टर सोशल नॉर्म्स के बारे में होते उनमें काम करने को तरजीह दी। और आपने कंगन फिल्म में काम किया जो 1939 में रिलीज़ हुई, उसमें आपने लीड रोल प्ले किया।
और एक ऐसी फिल्म थी जिसमें एक लड़की अपने बाप के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती है और आपका बहुत ज़्यादा कोलैबोरेशन या जो काम है वो बॉम्बे टॉकीज़ के साथ साथ था और देविका रानी और अशोक कुमार के साथ मिल के बेशुमार कामयाब फिल्म्स की जिसमें आज़ाद, बंधन, झूला और अशोक कुमार ने इस बात को तस्लीम किया कि लीला चिटनिस पहली अदाकारा हैं जो आँखों के साथ अपने किरदार को निभाती हैं। वो अपनी स्किल को इस्तेमाल करती हैं कि अपनी आँखों को भी इस्तेमाल करती हैं एक्टिंग के दौरान। और आप उन शुरू की अदाकाराओं में से हैं जिसमें लक्स सोप के ब्रांड में आपने काम किया, क्योंकि वो उस, उस वक्त सिर्फ टॉप की हीरोइंस को चांस दिया करते थे और आज भी ऐसा ही है। और 1940 के बाद आपने कैरेक्टर रोल प्ले करने शुरू किए और आपने बड़ी मुद्दत तक एज ए कैरेक्टर एक्टर या सपोर्टिंग एक्टर एक्ट्रेस का काम किया। दिल तुझको दिया ये 1985 में फिल्म रिलीज़ हुई और ये आपकी आखिरी फिल्म थी। उसके बाद आप अमेरिका चली गई। अमेरिका की एक स्टेट है कनेक्टिकट, वहाँ पे एक नर्सिंग होम में डैनबरी में आप फोत हुई। आपकी उम्र 94 थी जब आप फोत हुई। लीला चिटनिस ब्राह्मण ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और आपके वालिद साहब ने रिलीजियस मूवमेंट को रिजेक्ट कर दिया और आपकी शादी आपसे ज़्यादा उम्र के शख्स से हुई, डॉक्टर गजानन यशवंत चिटनिस। आपकी उम्र पंद्रह सोलह साल थी और थोड़े सी अरसे में आप चार बच्चों की माँ बन गई और इन दिनों हिंदुस्तान की तहरीक चली और अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान पाकिस्तान को आज़ाद करना था और आप फ्रीडम फाइटर थे आपके हस्बैंड और आपके खाविंद ने या आपने उनसे डिवोर्स ले ली और आपने एज ए टीचर काम शुरू किया और उसके बाद स्टेज पे एक्टिंग शुरू की और एक्टिंग करते करते आप बॉम्बे टाकीज तक पहुंची।
आपके चार बेटे थे और बेटों के नाम कुछ इस तरह है, माना वेंद्रा, विजय कुमार, अजीत कुमार और राजकुमार। आप अपने सबसे बड़े बेटे के पास रही यूनाइटेड स्टेट्स में, कनेक्टिकट में, और आपके तीन ग्रैंड चिल्ड्रन हैं। अब मैं आपकी चंद एक फिल्म के नाम लूँगा। धुआंधार 1935 में रिलीज़ हुई, छाया 1936 में रिलीज़ हुई, राजा गोपीचंद 1938 में रिलीज़ हुई, घर की रानी 1940 में रिलीज़ हुई, रेखा 1943 में रिलीज़ हुई, घर घर की कहानी 1947 में रिलीज़ हुई, शहीद एक मशहूर फिल्म है 1948 में रिलीज़ हुई, आवारा 1951 में रिलीज़ हुई, फंटूश 1956 में रिलीज़ हुई, उजाला 1959 में रिलीज़ हुई, काला बाज़ार 1960 में रिलीज़ हुई, धर्मपुत्रा 1961 में रिलीज़ हुई, बंटवारा 1961 में रिलीज़ हुई, पूजा के फूल 1964 में रिलीज़ हुई, गाइड 1965 में रिलीज़ हुई, बड़ी दीदी 1969 में रिलीज़ हुई, सत्यम शिवम सुंदरम ये 1978 में रिलीज़ हुई, दिल तुझको दिया 1987 में रिलीज़ हुई। ये आपका फाइनल रोल था। इसके बाद आपने फिल्मी दुनिया को खैरबाद कह दिया। आज की बात ये फिल्म आपने डायरेक्ट की और आज की बात की आप प्रोड्यूसर भी थी। ये था एक मुख्तसर सा तारुफ लीला चिटनिस के बारे में, और इनके बारे में कहने के लिए बहुत कुछ था, लेकिन इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो का अख्ताम करता हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। बहुत शुक्रिया।